दोस्तों, राजस्थान में कुल बासठ हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती होने जा रही है। तो आज के इस वीडियो में हम इस शिक्षक भर्ती के बारे में शुरू से लेकर अंत तक यानी कि कंप्लीट प्रोसेस को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं रीट एग्जाम के बारे में। रीट क्या होता है? देखिए फ्रेंड्स, अगर आप सीटेट देते हैं, यूपी टेट देते हैं या किसी भी अदर स्टेट के लिए अगर आप टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि जो टीटी की परीक्षा होती है ना, अगर उसको आप दे रहे हैं तो रीट भी बिल्कुल वही परीक्षा है। यानी कि आप इसको जो है, हालांकि इसका नाम भी पहले आरटीटी ही था, ठीक है, आरटेट के नाम से ही इसे जाना जाता था और फिलहाल इसका नाम बदलकर कर दिया गया है Rajasthan eligibility examination for teachers यानी कि रीट। और ये बदलाव 2012-13 के बाद किया गया। तो reet 2022 के लिए जो एग्ज़ाम की डेट है वो 23 और 24 जुलाई घोषित की गई है। 23 और 24 जुलाई को लेवल 1 और लेवल 2 के लिए परीक्षा आयोजित की जाएगी। जिस प्रकार से आपने देखा होगा यूपी टेट सी टेट में जो पहला पेपर होता है वो वन टू फाइव के लिए होता है ना, क्लास वन टू फाइव। उसी प्रकार से लेवल 1 की परीक्षा जब आप देंगे तो कक्षा 1 से 5 तक के लिए, और जब आप लेवल 2 की परीक्षा देंगे तब आप क्लास 6 टू 8 के लिए शिक्षक बनने के लिए एलिजिबल रहेंगे। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे रीट के स्लेबस के बारे में, मेरिट कैसे बनती है, और अगर रीट आपने क्वालिफाई कर लिया तब आपको जो थर्ड ग्रेड परीक्षा में शामिल होना है तो उसमें क्या-क्या प्रश्न रहेंगे, यानी कि पूरा सिलेबस क्या रहेगा। तो जो लोग यूपी के हैं उनको मैं इन शॉर्ट एक लाइन में इस प्रकार समझाता हूँ। जैसे कि यूपी में अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं तब आपको जो है यूपी टीटी या फिर सीटीईटी की परीक्षा पास आउट करनी पड़ती है, ठीक है। तो बिल्कुल इसी के बाद इक्विवेलेंट यहाँ पर रीट की परीक्षा होती है राजस्थान में, ठीक। हालांकि अगर आप राजस्थान में शिक्षक बनना चाहते हैं तो वहाँ पर यूपी टीईटी नहीं चलेगा, आपको रीट परीक्षा को पास करना पड़ेगा या फिर सीटेट परीक्षा अगर आपने पास की है तो भी आपका काम चल जाएगा। इसके बाद फिर बात करें तो यूपी टेट के बाद आपने देखा होगा कि उत्तर प्रदेश में शिक्षक बनने के लिए आपको एक शिक्षक पात्रता परीक्षा और पास करनी पड़ती है, जिसे विद्यार्थियों के द्वारा सुपर टेट कहा जाता है। तो बिल्कुल उसी प्रकार से रीट के बाद आपको थर्ड ग्रेड एग्जाम देना पड़ता है। अब आप इस पूरी प्रक्रिया को ठीक से समझ गए होंगे। फिलहाल फ्रेंड्स, जो खबर आई है उसको देखते हैं। राजस्थान शिक्षक पात्रता परीक्षा की जो डेट है वो डिक्लेयर हो गई है, 23 और 24 जुलाई को ये परीक्षा होगी। और राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अपने बजट भाषण के दौरान इन पदों पर भर्ती के बारे में सूचना दी थी। फिलहाल अध्यापक लेवल 1 और लेवल 2 के कुल बासठ हज़ार पदों पर भर्ती की जानी है। इसमें लेवल 1 के 15,500 पदों पर भर्ती की प्रक्रिया चल रही है, यानी कि जो कुल भर्ती होगी वो बासठ हज़ार पदों पर होगी। इसमें से पंद्रह हज़ार पाँच सौ पद वर्तमान में इस पर जो है भर्ती जो है वो गतिशील है, यानी कि अब जो परीक्षा होनी है जुलाई में उसमें कुल कितने पद होंगे, तो बासठ हज़ार में से आप इन पदों को घटा दें पंद्रह हज़ार पाँच सौ पदों को, तो कुल मिला के देखा जाए तो छियालीस हज़ार पाँच सौ नए पदों के लिए यह भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी। इसमें प्राइमरी के लिए पंद्रह हज़ार पद होंगे, नए पद होंगे, यानी कि अगर आप लेवल वन की परीक्षा पास करते हैं जुलाई वाली, तब आप पंद्रह हज़ार प्राइमरी के पदों के लिए एलिजिबल रहेंगे। लेवल टू की परीक्षा पास करते हैं तब आप इकतीस हज़ार पाँच सौ पदों पर आप शिक्षक बन पाएंगे। तो बात समझ गए आप। तो जैसे कि यूपी टेट में होता है ना कट ऑफ, यूपी टीईटी की जब आप परीक्षा देते हैं तो यहाँ पर साठ परसेंट अंक आपको लेकर आने होते हैं। उसी प्रकार से रीट की जो परीक्षा देंगे उनको भी जनरल कैंडिडेट को एक सौ पचास में से साठ परसेंट मतलब नब्बे अंक लेकर आपको आने हैं। अगर आप राजस्थान के ओबीसी या एससी कैंडिडेट हैं तब आपके लिए जो पासिंग मार्क है वो पचपन फीसदी रहेगा। एसटी के लिए छत्तीस फीसदी है, महिला और एक्स सर्विसमैन के लिए पचास फीसदी मार्क निर्धारित किए गए हैं। तो रीट का यह पासिंग मार्क होगा। तो यहाँ पर बता दूं आपको कि रीट की परीक्षा काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि 2012-13 में जब भर्ती होती थी तो उस समय जो द्विस्तरीय परीक्षा होती थी, एक पात्रता परीक्षा होती थी रीट की, उसके बाद एक योग्यता परीक्षा होती थी शिक्षक भर्ती परीक्षा। तो उसमें जो योग्यता परीक्षा होती थी उसमें रीट का 20 परसेंट जोड़ा जाता था। तो ये अंक आपके लिए काफ़ी मायने रखता है। तो रीट परीक्षा जब आप, आप पास कर लेंगे उसके बाद राजस्थान में थर्ड ग्रेड की परीक्षा होगी, जिसमें जो लोग रीट क्वालिफाई करेंगे वही लोग बैठ पाएंगे। 26 सितंबर 2021 को ही रीट परीक्षा में पास अभ्यर्थियों को, जिसके अंतर्गत 15,500 पदों पर इनकी भर्ती की जा रही है। तो फिलहाल अब इनका कोई मतलब ही नहीं है, मतलब ये लोग तो अब सेलेक्ट हो चुके हैं, ये लोग शिक्षक बन गए हैं। लेकिन जो लोग नए लोग हैं, जो लोग शिक्षक बनना चाहते हैं, उनको लेवल वन लेवल टू के रीट की परीक्षा में शामिल होना होगा, जो कि जुलाई में होने जा रही है। तो यहाँ पर एक बात और ध्यान देने, ध्यान देने योग्य है कि जो लोग रीट पहले से पास आउट हैं, क्या वो अपना स्कोर सुधारने के लिए फिर से रीट की परीक्षा में 2022 की परीक्षा में शामिल हो सकते हैं? इसका जवाब है यस, बिल्कुल शामिल आप हो सकते हैं। अगर आप अपना स्कोर बढ़ाना चाहें तो शामिल होइए, अन्यथा की स्थिति में कोई दिक्कत नहीं है। वैसे भी रीट की जो वैधता है वो लाइफ टाइम हो गई है। तो ये बात है कि अगर एक बार आपने रीट क्वालिफाई कर लिया तब ये सर्टिफिकेट आपके लिए लाइफ टाइम वैलिड रहता है। तो कुल पद कितने हो गए? बासठ हज़ार पद, ठीक है। और लेवल वन के लिए पंद्रह हज़ार पाँच सौ पदों पर भर्ती चल रही है। तो जुलाई में कुल छियालीस हज़ार पाँच सौ पदों के लिए ये भर्ती परीक्षाएं होने जा रही हैं। तो जुलाई में लेवल वन के लिए जो सीट है वो कितनी सीट है? पंद्रह हज़ार सीट है। लेवल टू के लिए कुल इकतीस हज़ार पाँच सौ सीट है, इसमें एक हज़ार पद जो हैं वो स्पेशल बीएड के लिए हैं, ठीक है।
तो फॉर्म कौन भर सकता है? देखिए, अगर आप बीएसटीसी या इसके इक्विवेलेंट हैं, जैसे कि अगर आप यूपी के स्टूडेंट हैं और आपने डीएलएड किया हुआ है तब भी, और जिस प्रकार से जो अदर स्टेट के होंगे जेबीटी या डीएलएड के इक्विवेलेंट, तो यहाँ पर अगर आप बीएसटीसी या फिर इसके समकक्ष किसी अदर स्टेट की कोई योग्यता धारित करते हैं या फिर बीएड के फाइनल ईयर में हैं, यानी कि अगर आप स्टूडेंट हैं फाइनल ईयर के अपीयरिंग हैं, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन जब रिजल्ट जारी हो जाए, जब आपकी नियुक्ति होने लगेगी, जब आपको मिलने लगेगा ज्वाइनिंग लेटर, ठीक है, उस दौरान आपके पास कंप्लीट सर्टिफिकेट होने चाहिए। मतलब आप परीक्षा दे रहे हैं, ठीक है, आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जब आपकी ज्वाइनिंग होगी, जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उस समय आपको अपनी फाइनल मार्कशीट दिखानी पड़ेगी। समझ गए आप? और जैसा कि मैंने आपको बताया, इस परीक्षा का जो प्रायोजक है यानी कि आयोजन करेगा वो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर करेगा। और लेवल टू के ऐसे अभ्यर्थी जो फॉर्म भर चुके हैं, जिनकी परीक्षा अभी रद्द हुई हो चुकी है, जो लोग फॉर्म भरे थे, परीक्षा दिए थे, परीक्षा रद्द हो गई थी, तो उन्हें केवल फॉर्म को अपडेट करना है। लेवल वन के लिए नए फॉर्म भरे जाएंगे, क्योंकि लेवल वन के लिए तो भर्ती चल रही है। तो लेवल वन के लिए अगर आप जो पंद्रह हज़ार पद डिक्लेयर हुए हैं नए पद, अगर इसमें आप शामिल होना चाहते हैं तब आपको नया फॉर्म अप्लाई करना होगा। अब फ्रेंड्स बात करेंगे कि लेवल वन का जो स्लेबस रहेगा वो क्या रहेगा। अगर आप यूपी टेट या फिर सी टेट की परीक्षा दे रहे हैं तो यहाँ पर आपको स्लेबस को समझना बहुत ही आसान है, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं यहाँ पर जिस प्रकार से यूपी टेट और सी टेट में सिलेबस होता है तो उसी प्रकार से सिलेबस है रीट का लेवल वन का। तो इसमें भी बाल मनोविज्ञान यानी सीडीपी से चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी से तीस क्वेश्चन रहेंगे। भाषा में हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, पंजाबी, गुजराती, उर्दू और सिंधी, ये भाषाएं हैं। इनमें से कोई भी एक भाषा आपको चुननी है जिससे तीस प्रश्न आपको हल करने होंगे। दो भाषाओं का सिलेक्शन आपको करना होगा, बिल्कुल यूपी टेट की तरह या सी टेट की तरह दो भाषाएं आपको चुननी होंगी। दूसरी भाषा, दोनों भाषाएं अलग अलग होंगी, सेम भाषा का सिलेक्शन आप नहीं कर सकते हैं। जैसे कि पहली भाषा आपने यहाँ पर हिंदी चुन ली है तो दूसरी भाषा आप इनमें से कोई भी एक भाषा चुन सकते हैं। तो दोनों भाषाओं से तीस तीस प्रश्न होंगे, गणित से तीस प्रश्न और पर्यावरण से तीस प्रश्न, कुल मिला के एक सौ पचास प्रश्न और कुल अंक एक सौ पचास। बात करेंगे नेगेटिव मार्किंग के बारे में, तो क्या नेगेटिव मार्किंग होगी? जवाब है इसका नो, नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। इसी प्रकार से लेवल टू परीक्षा के बारे में बात करें तो आपने देखा कि यूपी टीईटी और सीटीईटी में जो जूनियर टीईटी होती है ना, जूनियर टीईटी की परीक्षा, बिल्कुल वही सिलेबस यहाँ पर भी अप्लाई किया गया है। सीडीपी से तीस क्वेश्चन होंगे, भाषा दो मतलब दो भाषाएं होंगी, पहली भाषा का सिलेक्शन आपको करना होगा और दूसरी भाषाएं जो होंगी, दोनों भाषाएं आपस में अलग अलग होंगी, ये तो आप समझ ही गए होंगे। तीस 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 प्रश्न होंगे। अगर आप आर्ट विषय के स्टूडेंट रहे हैं, कला जो होता है कला वर्ग, तो सामाजिक अध्ययन के अंतर्गत 60 प्रश्न आपको हल करने होंगे। विज्ञान गणित वालों को भी 60 प्रश्न हल करने होंगे। ये आर करके होता है, तो इसमें से कोई भी एक खंड आपको चयन करना होता है। कुल मिला के 150 प्रश्न, कुल अंक 150, नेगेटिव मार्किंग समझ गए होंगे नहीं होती है। और अब बात करेंगे कि अगर आपने रीट का लेवल 1 और लेवल 2 परीक्षा के लिए आपने जो निर्धारित कट ऑफ है उसको पास कर लिया, यानी कि अब आप एलिजिबल हो गए हैं कि अब आप थर्ड ग्रेड परीक्षा के लिए, जिसको राजस्थान का सुपर टेट भी आप कह सकते हैं, अगर उसके लिए आप एलिजिबल हो गए हैं तब यहाँ पर अब किस प्रकार से आप परीक्षा देंगे और क्या स्लेबस रहेगा। यानी कि राजस्थान का जो सुपर टेट है उसमें प्राइमरी के लिए लेवल 1, समझ गए ना आप, ये प्राइमरी शिक्षक भर्ती के लिए होगा। तो प्राइमरी शिक्षक भर्ती के लिए जो स्लेबस है वो क्या रहेगा, तो 2012-13 के अनुसार मैं आपको बता रहा हूँ। हालांकि यहाँ पर जो टॉपिक हैं ये सेम रहेंगे, प्रश्नों में और अंकों में कुछ बदलाव हो सकता है। मतलब टॉपिक तो आपको मिल जाएंगे, तो टॉपिक आप अभी से स्टार्ट करना, मतलब उसको तैयार करना अभी से आप स्टार्ट कर दीजिए। तो 2012-13 में कुल 140 प्रश्न पूछे जाते थे, 200 अंकों की परीक्षा होती थी, 2 घंटे का समय मिलता था, जिसमें राजस्थान का सामान्य ज्ञान और करंट अफेयर पर 30 प्रश्न होते थे 60 अंक के। राजस्थान स्पेशल से 30 प्रश्न होते थे 60 अंक के। मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ प्राइमरी शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए, यानी कि प्राइमरी के लिए जो थर्ड ग्रेड एग्जाम होगा लेवल 1, मनोविज्ञान के साथ ही प्रश्न होते थे। विद्यालय विषय जिसमें हिंदी, अंग्रेजी, सामान्य विज्ञान, गणित, सामाजिक अध्ययन से 35 प्रश्न होते थे। शिक्षण विधियां आपने डीएलएड या फिर जो आप करते हैं ना बीएसटीसी या फिर बीएड, उस दौरान जो शिक्षण विधियां होती हैं टीचिंग मेथड, उसमें हिंदी, अंग्रेजी, सामान्य विज्ञान, गणित और सामाजिक अध्ययन से 38 प्रश्न पूछे जाते हैं। नेगेटिव मार्किंग भी होती है, याद रखना। यहाँ पर जो रीट की परीक्षा होगी उसमें तो नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, लेकिन जो आप थर्ड ग्रेड एग्जाम देंगे उसमें नेगेटिव मार्किंग 1/3 रहती है। इसी प्रकार से अब अगर आप लेवल 2 यानी कि जूनियर शिक्षक भर्ती परीक्षा में शामिल होना चाहते हैं तब सिलेबस क्या होगा। राजस्थान का स्टेटिक जीके और करंट अफेयर से 20 अंक, राजस्थान का इतिहास, कला और संस्कृति और भूगोल से 20 अंक, शिक्षा मनोविज्ञान से 20 अंक, बाल मनोविज्ञान से 20 अंक, विद्यालय विषय से 120 अंक, सबसे अधिक वेटेज है विद्यालय विषय का, कुल 200 अंक। तो विद्यालय विषय के अंतर्गत आप समझ सकते हैं जो विषय आपको पढ़ाने हैं। अगर आप कला वर्ग के हैं, ठीक है, तब आप जो सोशल साइंस है उसको ठीक से तैयार करें। अगर आप विज्ञान वर्ग के हैं तब आप अपना मैथ और साइंस ठीक से तैयार करें, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा जो है सिलेबस और पैटर्न मैंने आपको समझा दिया।
तो अंतिम मेरिट कैसे बनेगी? देखिए फ्रेंड्स, अभी इसके बारे में जो सूचना है वो आपको 15 मार्च के बाद अवेलेबल हो पाएगी। ठीक ठीक फिलहाल ये ध्यान, ये दिमाग में रखिए कि आपको दोनों ही परीक्षाओं में बेहतर प्रदर्शन करने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि रीट के जो 20% अंक होते थे वो थर्ड लेवल एग्जाम के प्राप्तांक में जुड़ते थे। तो यहाँ पर आपको इस बात का ध्यान देना होगा, ठीक है। तो अब आप बिल्कुल तैयारी में लग सकते हैं। अदर स्टेट के जो स्टूडेंट हैं क्या वो अप्लाई कर सकते हैं? जवाब है एस, लेकिन एक कंडीशन है। कंडीशन क्या है कि राजस्थान में अदर स्टेट के लिए मात्र 5% सीटें ही दी जाती हैं, ठीक है। और आप अगर अदर स्टेट के हैं तब राजस्थान में आपको जनरल ही काउंट किया जाएगा। दोनों बातों का ध्यान रखिए, यानी कि अगर आप राजस्थान में शिक्षक बनना चाहते हैं तो आपको कड़ी मेहनत करनी होगी ताकि आप इस 5% में आ सकें। तो फ्रेंड्स, ये था एक कंप्लीट वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपके सारे सवालों के जवाब आपको मिल चुके होंगे। अगर अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट करिएगा, जिसके लिए अब आपको इस चैनल पर सारी जानकारी समय पर उपलब्ध होती रहेगी। वीडियो पसंद आया तो please do like and share. Thank you so much.